Welcome to BeDigital. दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत all India Sainik school entrance exam AISSEE 2023 के फॉर्म्स को आप ऑनलाइन मोड से किस तरीके से मोबाइल से अप्लाई कर सकते हैं। सैनिक स्कूल एडमिशन के लिए एंट्रेंस एग्जाम में वही बच्चे फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं जो वर्तमान समय कक्षा पाँच में एडमिशन लेकर पढ़ाई कर रहे हैं या फिर वर्तमान समय जो कक्षा आठ में पढ़ाई कर रहे हैं। तो पाँच में पढ़ने वाला बच्चा कक्षा छः में एडमिशन के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकता है। ऑल इंडिया लेवल पे एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है और वर्तमान में यदि कक्षा आठ में बच्चा पढ़ रहा है तो कक्षा नौ में एडमिशन के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। कक्षा पाँच में पढ़ने वाले बच्चे की जो उम्र है दस से लेकर बारह वर्ष के बीच में होनी चाहिए और एज की काउंटिंग इकतीस तीन दो हज़ार तेईस के अनुसार की जाएगी। और कक्षा नौ में एडमिशन के लिए तेरह से लेकर पंद्रह साल के बीच में आयु होनी चाहिए और एज की जो काउंटिंग होगी इकतीस तीन दो हज़ार तेईस के अनुसार हो जाएगी। और यदि आप एग्जाम फीस की बात करें तो जनरल, ओबीसी और डिफेंस और एक्स सर्विसमैन के लिए छः सौ पचास रुपये एग्जाम फीस चार्ज के रूप में लिया जाएगा और एस सी एस टी के लिए पाँच सौ रुपये एग्जाम फीस लिया जाएगा। सैनिक स्कूल के एंट्रेंस एग्जाम के फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको वेबसाइट पर आना होगा A I double S double E dot N T A dot N I C dot in. Website का लिंक आपको हमारे वीडियो को मिल जाएगा। पेज को थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको पब्लिक नोटिस यहाँ पे डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा पेज को नीचे स्क्रॉल करना होगा और कैंडिडेट एक्टिविटीज़ के अंतर्गत एप्लीकेशन फॉर्म पे आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के साथ ही आपको ओके बटन प्रेस करना होगा और उसके साथ ही एक examination service dot N I C dot in के वेबसाइट पर आप पहुँच जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस फॉर्म को भरने के लिए आपको स्टेप टू स्टेप गाइडलाइंस की सहायता से आप यहाँ पे फॉर्म का अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको न्यू रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको टैप करना होगा। यहाँ पर आपको डाउनलोड इन्फॉर्मेशन बुलेटिन का ऑप्शन मिलेगा, इसकी सहायता से आप कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को डाउनलोड करके रीड आउट कर सकते हैं। यहाँ पे फीस वगैरह के बारे में भी आपको जानकारी दी गई, कौन कौन सी चीज़ आपको ऑनलाइन फॉर्म के लिए अप्लाई करते समय लगेगा, जैसे आप उम्मीदवार की फोटो, हस्ता, अंगूठा हस्ताक्षर, मूल निवास प्रमाण पत्र, जन्म तिथि प्रमाण पत्र, ये सारे डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने होंगे और कितने कितने के में इसके बारे में आपको वीडियो के लास्ट तक पता चल जाएगा। पेज को थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे, नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होंगे, उसको आपको एक्सेप्ट करना होगा। एक्सेप्ट करने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा क्लिक है टू प्रोसीड में क्लिक करना होगा। पर्सनल डिटेल के अंतर्गत सबसे पहले बच्चे का नाम, पिता का नाम, माता का नाम फिल करना होगा जिस तरीके से डॉक्यूमेंट्स में रहते हैं। उसके बाद जन्मतिथि आपको सेलेक्ट करना होगा, जो भी बच्चे की जन्मतिथि है उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। लिंक सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी बच्चे का लिंक होगा उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। फिर पहचान के रूप में आप कौन सा यहाँ पे डॉक्यूमेंट लगाना चाहते हैं, जैसे बच्चे का पैन कार्ड अगर नहीं है तो इसको छोड़ देंगे, राशन कार्ड लगा सकते हैं with photographs, passport, school ID भी लगा सकते हैं। इसके अलावा यदि आप आधार कार्ड लगाना चाहते हैं तो any other valid document government ID में क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको पहचान पत्र संख्या के रूप में आधार जो नंबर है उसको यहाँ पे पहचान संख्या के रूप में लिखना होगा। वर्तमान पता में आप परिसर संख्या, उपस्थानीयता, ये सारी डिटेल आपको फिल फिल करनी होगी, स्थानीयता आपको बताना होगा। फिर यहाँ से आपको कंट्री सेलेक्ट करना होगा, कंट्री ऑब्वियसली इंडिया सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद स्टेट सेलेक्ट करना होगा, जो भी आपका स्टेट होगा इसको आपको एरो बटन के साथ सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना होगा, फिर पिन कोड, ईमेल एड्रेस को दो बार कंफर्म करने के बाद आप अपना मोबाइल नंबर दे सकते हैं। कंफर्मेशन के लिए दो बार आपको यहाँ मोबाइल नंबर देना होगा। फिर एसटीडी कोड और लैंडलाइन नंबर के साथ साथ यदि आप फ़ोन नंबर भी देना चाहते हैं यहाँ दे सकते हैं। उसके बाद आपको परमानेंट एड्रेस फिल करना होगा। यदि आपका परमानेंट एड्रेस और करंट एड्रेस सेम है तो आप सेम एज प्रेजेंट एड्रेस में क्लिक कर सकते हैं, अदरवाइज आपको दोबारा से अपना परमानेंट एड्रेस फिल करना होगा। उसके बाद आपको नीचे थोड़ा सा पेज को स्क्रॉल करना होगा। स्क्रॉल करने के बाद जो है आपको यहाँ पे कुछ और बेसिक डिटेल आपको फिल करनी होगी, जैसे यहाँ पे आपको चूज पासवर्ड आपको ऑप्शन मिलेगा। तो चूज पासवर्ड में आप एट डिजिट का मिनिमम पासवर्ड अल्फा न्यूमेरिक बना सकते हैं, जैसे बच्चे का नाम A B C at the rate of one two three, तो एट द रेट ऑफ वगैरह जो सिम्बल्स होते हैं उसका यूज़ कर सकते हैं। दो बार आपको पासवर्ड यहाँ कंफर्म करना होगा। उसके बाद एक सुरक्षा प्रश्न आपको ऑप्शन चूज़ करने का दिखाई देगा, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप जो भी प्रश्न यहाँ से सेलेक्ट करना चाहते हैं तो उसको सेलेक्ट कर से सेलेक्ट करने के बाद आपको इसका जो सिक्योरिटी आंसर है उसको फिल करना होगा। जैसे what is the name of your first school, तो आपको यहाँ पे जो भी बच्चे का फर्स्ट स्कूल है उसको यहाँ पे लिख सकते हैं। ये इसलिए है यदि आप कभी फॉरगेट पासवर्ड करते हैं तो उसको आपको दोबारा से पासवर्ड को फॉरगेट करने का ऑप्शन के लिए आप सिक्योरिटी आंसर का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे पे इसको स्क्रॉल करेंगे तो सिक्योरिटी पिन आपको दिखाई देगा। सिक्योरिटी पिन को लिखने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करना होगा। फिर आपके सामने रिव्यू का ऑप्शन आ जाएगा। आपने जो भी यहाँ फॉर्म फिलअप की में जो भी जानकारी दी दी गई होगी आपको यहाँ पे सबमिट चेक बॉक्स लगा देना है। चेक बॉक्स लगाने के बाद एक डिक्लेरेशन होगा, इसको आपको यस करना होगा। यस करने के बाद यदि आप यहाँ से भी एडिट करना चाहते हैं तो एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म में क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। अदरवाइज आपको सबमिट एंड सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। आपके दिए गए मोबाइल पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी को यहाँ फिल करने के बाद आपको सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर क्लिक करना होगा। आपके सामने एप्लीकेशन नंबर जनरेट हो जाएगा, आप इसका स्क्रीनशॉट खींच के रख सकते हैं। उसके बाद आपको कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा जहां आप देख सकते हैं कॉन्टैक्ट डिटेल आपका चेकबॉक्स लगा होगा। उसके बाद आपको personal detail, Aadhaar detail, exam and centre detail, qualification detail, additional detail, document upload और फाइनल सबमिट का ऑप्शन आपको क्लियर करना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं इनकम्प्लीट इनकम्प्लीट लिखा है, एप्लीकेशन नंबर आपको दिखाई देगा। उसके बाद पर्सनल डिटेल पे आपको क्लिक करना होगा। व्यक्तिगत डिटेल के अंदर सबसे पहले आपको राष्ट्रीयता सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद अधिवास का राज्य अर्थात जिस राज्य का आपके पास डोमिसाइल है उसको सेलेक्ट करेंगे। आप अपने अनुसार श्रेणी सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपकी श्रेणी है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद उपश्रेणी, यदि उपश्रेणी से बिलोंग करते हैं तो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, अर्थात नॉट एप्लीकेबल भी दे सकते हैं यदि आप S C S T O B C से संबंध नहीं रखते हैं। पारिवारिक इनकम आपको सेलेक्ट करनी होगी, जो भी आपकी फैमिली इनकम होगी उसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा क्या आपके माता पिता तटरक्षक असम राइफल्स में सेवारत है, यदि है तो आप इसको यस कर सकते हैं या कोस्ट गार्ड या असम राइफल सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज इसको नो कर सकते हैं। क्या आपका भाई बहन सैनिक स्कूल में पढ़ रहा है, यदि पढ़ रहा है तो यस, अदरवाइज नो कर सकते हैं। आपको सैनिक स्कूल के बारे में कहाँ से पता चला, तो यहाँ से आप इस ऑप्शन की सहायता से सोशल मीडिया, रेडियो या फिर सिबलिंग स्टेटस, न्यूज़पेपर, जिस भी माध्यम से आपको पता चला यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको एक सिक्योरिटी पिन दिखाई देगा। सिक्योरिटी पिन को लिखने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा are you sure to you want to submit this session, तो आपको यहाँ पे यस करना होगा। उसके बाद आपसे आधार डिटेल मांगा जाएगा। आधार डिटेल के अंदर आपसे पूछा जाएगा क्या आपके पास आधार है, तो यस और नो में से यदि आप आधार डिटेल देना चाहते हैं तो आप यस करेंगे, अदरवाइज यदि आप आधार डिटेल नहीं देना चाहते तो नो करेंगे। उसके बाद आपको सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, फिर ओके बटन पे क्लिक करना होगा। आधार डिटेल के अंतर्गत आपसे तीन प्रश्न पूछा जाएगा। पहला प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि क्या आपने आधार का डिटेल जो है सबमिट करना चाहते हैं, तो आपको पहला ऑप्शन चूज करना होगा। दूसरे ऑप्शन में पूछा जाएगा आधार कार्ड पर मेरी जानकारी वही नहीं है जो आवेदन पत्र में दर्ज की गई, अर्थात यदि आपके आधार कार्ड में जो एड्रेस है और वर्तमान एड्रेस में यदि डिफर डिफर कर रहा है तो आप सेकंड ऑप्शन चूज कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन है मैं अपना आधार नंबर साझा करने को तैयार नहीं हूँ। यदि आप अपना आधार नंबर साझा नहीं करना चाहते तो आप तीसरा ऑप्शन चूज कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे केस में हम फर्स्ट ऑप्शन चूज कर रहे हैं करना चाह रहे हैं क्योंकि हम जो है आधार का नंबर देना चाह रहे हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे आधार की डिटेल बाकी जानकारी देनी होगी। उसके बाद आपको आधार नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पे एक घोषणा अर्थात डिक्लेरेशन में सबमिट करना होगा। उसके बाद सिक्योरिटी पिन लिखने के बाद आपको सबमिट ऑप्शन में क्लिक करना होगा।
एग्जाम एंड सेंटर डिटेल के अंतर्गत सबसे पहले आपको बताना होगा कक्षा जिसके लिए प्रवेश मांगा गया है, तो कक्षा छः या कक्षा नौ आप सेलेक्ट कर सकते हैं। क्या आप वर्तमान में सूचीबद्ध अठारह नए सैनिक स्कूलों में किसी में पढ़ रहे हैं, तो आपको यहाँ पे पास, अपेयरिंग और नो का ऑप्शन मिलेगा। यदि आप पढ़ रहे हैं तो या तो पास हो चुके हैं तब पास करेंगे, यदि आपका बच्चा कक्षा पाँच में पढ़ रहा है तो अपेयरिंग करेंगे। ये सैनिक स्कूल की बात है। यदि आपका बच्चा सैनिक स्कूल में नहीं पढ़ रहा है तो आप नो ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यदि हाँ तो उस सैनिक स्कूल का नाम आपको बताना होगा जहाँ से बच्चा पढ़ रहा हो। अदरवाइज नॉर्मल कंडीशन की दशा में आप not applicable रहने देंगे। पसंदीदा संयोजन बताए मैं ऑप्शन में आप क्लिक करेंगे तो तीन ऑप्शन आपके सामने आएंगे। सैनिक स्कूल ओनली के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं या फिर Sainik school plus new Sainik school में अप्लाई करना चाहते हैं तो आप सेकंड ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, और केवल न्यू सैनिक फोर्टी परसेंट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो तीसरा ऑप्शन आप चूज़ कर सकते हैं। तो सेकंड ऑप्शन जो है सबसे बेस्ट है क्योंकि इसमें government plus private Sainik school का ऑप्शन भी आपको देखने को मिल सकता है। उसके बाद सैनिक स्कूल का चयन आपको करना होगा जहां प्रवेश मांगा गया है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी आपके स्टेट्स है, स्टेट के रिगार्डिंग जिस भी सैनिक स्कूल का फर्स्ट प्रेफरेंस देना चाहते हैं यहाँ पे आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपके सामने परीक्षा का माध्यम आएगा, तो एग्जाम मीडियम का के अंतर्गत आप हिंदी, इंग्लिश, तमिल जिस भी भाषा में आपका बच्चा पेपर देना चाहता है उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको परीक्षा शहर चूज़ करना होगा, तो परीक्षा शहर जिस भी राज्य से आप बिलोंग करते हैं उस राज्य को सेलेक्ट कर लेंगे और उस राज्य के अंतर्गत चार आपको लगातार परीक्षा शहर चूज़ करने होंगे जो कि अलग अलग होने चाहिए। उसके बाद पिता अथवा अभिभावक की व्यवसाय आपको बताना होगा, पिता या अभिभावक की योग्यता आपको बतानी होगी, माता अभिभावक की व्यवसाय और उसकी योग्यता भी बतानी होगी। उसके बाद सिक्योरिटी पिन को पुट करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। क्वालिफिकेशन डिटेल के अंतर्गत आपसे पूछा जाएगा उत्तीर्ण की स्थिति, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक ही ऑप्शन आएगा नॉट एप्लीकेबल, अर्थात यदि आपका बच्चा पढ़ रहा है तो आपको नॉट एप्लीकेबल ही सेलेक्ट करना होगा। उस कंडीशन में उत्तीर्ण सम्मिलित होने का वर्ष, परीक्षा का नाम, विद्यालय का नाम और शहर जो है डिसअपियर डिसअपियर हो जाएंगे। आपको ये इसको कुछ नहीं करना है। उसके बाद आपको सिक्योरिटी पिन में लिखना होगा। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने एडिशनल डिटेल फिल करने का ऑप्शन आ जाएगा। आपसे पूछा जाएगा क्या आप परीक्षा के लिए पहले ही आवेदन कर चुके हैं, अर्थात यदि आप सिक्स में अप्लाई कर चुके हैं पहले ही और अभी वर्तमान में यदि आप कक्षा नौ में अप्लाई करना चाहते हैं तो उस समय में आपको यस करना होगा। यस करते वक्त जो है कक्षा पाँच में जब आपने इससे पहले एग्जाम दिया होगा तो उसका रोल नंबर, उस कक्षा छः परीक्षा वर्ष आपको सेलेक्ट करना होगा जिस वर्ष में आपने इससे पहले एग्जाम दिया था। ये केवल उन्हीं बच्चों के लिए जो अभी वर्तमान में कक्षा आठ में पढ़ रहे होंगे। यदि आप कक्षा पाँच के लिए या कक्षा छः में एडमिशन के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको नो करना होगा। उस कंडीशन में जो आपको कोई भी जानकारी यहाँ फिल नहीं करनी होगी। उसके बाद आपको आपसे पूछा जाएगा क्या आप किसी सैनिक स्कूल के किसी स्थायी स्टाफ के सदस्य पुत्र हैं, अगर है तो आप यस कर देंगे, अदरवाइज इसको नो कर देंगे। उसके बाद सिक्योरिटी पिन लिखने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने डॉक्यूमेंट अपलोड का ऑप्शन आ जाएगा। सबसे पहले आपको फोटो अपलोड करना होगा। फोटो की जो साइज है वो 10 से लेकर 200 के के बीच में होनी चाहिए और जेपीजी फॉर्मेट में हो सकती है। अंगूठा जो होगा लेफ्ट या राइट थंब का भी यूज़ कर सकते हैं, जिसकी साइज 3 से लेकर 30 के बी तक हो सकती है, जो कि जेपीजी फॉर्मेट में होनी चाहिए। और हस्ताक्षर आपको अपलोड करने होंगे बच्चे के, जो कि 4 से लेकर 30 के बी तक हो सकती है, जो जेपीजी फॉर्मेट में हो सकती है। उसके बाद जिस राज्य में आप रहते हैं उसका मूल निवास प्रमाण पत्र, जिसका साइज 50 से लेकर 300 के बी के रूप में पीडीएफ के रूप में आपको अपलोड करना होगा। और जन्मतिथि प्रमाण पत्र आपको 50 से लेकर 300 के बी के बीच में पीडीएफ के रूप में अपलोड करना होगा।
फोटो को अपलोड करने के लिए सबसे पहले आपको फोटो को पहले से बना के तैयार रखना होगा। उसके बाद चूज फाइल पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे फिर फाइल पे क्लिक करना होगा और क्लिक करने के साथ ही जो है आपके सामने फोटो को जिस तरीके से आ जाएगा आपको उसको सेलेक्ट करना होगा और सेलेक्ट करने के साथ ही जो है आपके सामने इमेज की विड्थ और इमेज की हाइट का ऑप्शन आ जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे ऑप्शन आएगा एक अपलोड ओरिजिनल, तो अपलोड ओरिजिनल पे आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के साथ ही आपको जो है फोटो वास्तव में कैसे अपलोड हो रही है उसका जो इमेज है आपको सामने दिखाई देगा। उसके बाद आपको राइट हैंड साइड में एक अपलोड का ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको टैप करना होगा। उसके बाद यदि आप अंगूठे के निशान को अपलोड करना चाहते हैं तो चूज फाइल का आपको क्लिक करना क्लिक करना होगा। उसके बाद फाइल ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और जहां भी आपने इमेज को बना के रखा होगा, क्योंकि इमेज में जो है अपलोड होना है उसको सेलेक्ट करेंगे। ऊपर से सेलेक्ट ऑप्शन का चूज करेंगे, उसका इमेज का जो विड्थ है और हाइट आपको दिखाई देगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा अपलोड ओरिजिनल, तो अपलोड ओरिजिनल करने पर जिस तरीके से आपने अपलोड ओरिजिनल में क्लिक करके रखा होगा पहले से एडिट करके, वो आपको फोटो ऐसी दिखाई देगी। उसके बाद राइट हैंड साइड में एक अपलोड बटन आपको दिखाई देगा, उस पर आपको टैप करना होगा। टैप करने के साथ ही यहाँ पे यदि आप सही तरीके से फोटो को अपलोड करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से मैसेज आएगा, इमेज फाइल अपलोडेड सक्सेसफुली। आपको ओके बटन पर दोबारा से टैप करना होगा और तब जाके जो है आप यहाँ देख सकते हैं पेज को जब नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा अपलोड डॉक्यूमेंट, अपलोड डॉक्यूमेंट अर्थात ब्लू अक्षर में यदि आपके सामने इस तरीके से लिखा हुआ आ रहा है तो इसका मतलब सही तरीके से अपलोड हो चुका है। अपलोड करने से पहले आप ध्यान रखेंगे जो भी आप अपलोड कर रहे हैं तो फाइल का जो नेम है वो उसको रीनेम अवश्य कर लीजिएगा। यदि फोटो और पीडीएफ को अपलोड करने में कोई समस्या आती है तो इमेज रिसाइजर डॉट कॉम की वेबसाइट का भी यूज़ कर सकते हैं। इसका लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे आप अपना रिक्वायरमेंट के अनुसार विड्थ, हाइट, फॉर्मेट, डीपीआई और मैक्सिमम फाइल साइज को चेंज कर सकते हैं। जैसे यदि आप पीडीएफ अपलोड करना चाहते हैं तो यहाँ चेंज ऑप्शन आपको क्लिक करना होगा। चेंज ऑप्शन में आप अपना पीडीएफ का जो साइज है तीन सौ के से कम रख सकते हैं। और यदि आप पीडीएफ करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप फॉर्मेट में जो ऑप्शन वाला ऑप्शन है इसमें जेपीजी ऑप्शन आपको मिल जाएगा, पीएनजी और पीडीएफ ऑप्शन मिल जाएगा। तो एक ही वेबसाइट से जो है आप पीडीएफ या फिर जेपीजी फाइल को यहाँ पे कंप्रेस कर सकते हैं। सारे डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के बाद आपसे फिर फाइनली पूछा जाएगा do you wish to submit document form finally. यदि आप पूरी तरह से कंफर्म है तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं। उसके बाद आप फाइनल सबमिशन वाला ऑप्शन में आ जाएगा। यहाँ पे आप जो भी डिटेल आपने भरा है उसको आप ध्यान से रीड आउट कर सकते हैं। कोई भी डिटेल यदि आपने गलत भरा है तो यहाँ से आपको दोबारा से एडिट करने का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। उसके बाद पेज को थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे, जो भी फोटो या जो भी आपने अपलोड किया है उसका जो प्रोफॉर्मा है वो आपको दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ पे दोबारा से आपको वेरीफाई करना होगा, जो भी चीज़ आपने भरी है उसको दोबारा से आप वेरीफाई कर लेंगे, सब में चेकबॉक्स लगा देंगे। उसके बाद आपको एक डिक्लेरेशन होगा I agree का, उस पर क्लिक करने के बाद आपको फाइनल सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन में क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने वेरीफाई मोबाइल और ईमेल आईडी का ऑप्शन आ जाएगा। आप यहाँ देखते हैं मोबाइल नंबर वेरीफाई हो चुका है, लेकिन ईमेल आईडी को आपको वेरीफाई करना होगा। और पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा your email ID yet to verify, तो आपको click here to apply your email ID first में आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने रजिस्टर्ड ईमेल आईडी दिखाई देगा और सिक्योरिटी पिन आपको लिखना होगा। लिखने के बाद आपको सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके ईमेल आईडी पे एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी को फिल करने के बाद आपको वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का मैसेज आएगा, your email ID is verified successfully. आपको click here to go home वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने एग्जामिनेशन फीस पेड करने का ऑप्शन आ जाएगा, पे एग्जामिनेशन फीस में आपको क्लिक करना होगा।
सेलेक्ट मोड ऑफ पेमेंट में आपको ऑनलाइन पेमेंट सेलेक्ट करना होगा और प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन में क्लिक करना होगा। फिर आपको ओके बटन पर टैप करना होगा। ओके बटन पर टैप करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन है सेलेक्ट पेमेंट प्रोवाइडर SBI, तो इसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। फिर प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन में फिर दोबारा से आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के साथ ही आप merchant online dot S B I dot S B I की मर्चेंट वाली वेबसाइट में पहुँच जाएंगे। उसके बाद आपके सामने पेमेंट ऑप्शन आ जाएगा। आप S B I net banking use कर सकते हैं, other bank net banking use कर सकते हैं। उस कंडीशन में आपके बैंक चार्ज भी लग सकते हैं। कार्ड के द्वारा पेमेंट कर सकते हैं, चाहे कार्ड आपका एसबीआई का हो या फिर अदर बैंक का हो। आप इसको देख चेकआउट कर लीजिएगा। और उसके अलावा यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हो। हमारे कंडीशन में हम या कार्ड के द्वारा पेमेंट करना चाह रहे हैं। कार्ड के द्वारा यदि आप पेमेंट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको कार्ड नंबर फिल करना होगा, फिर एक्सपायरी डेट फिल करना होगा, कार्ड होल्डर का नेम फिल करना होगा, फिर कार्ड के पीछे जो सीवीवी कोड होता है तीन डिजिट का, वो फिल करने के बाद आपको कैप्चा कोड फिल करने के बाद पे ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। फीस को पेमेंट करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन फॉर्म के यहाँ कंप्लीट दिखाई देगा, एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट और फी पेमेंट भी आपको कंप्लीट दिखाई देगा। आपको यहाँ पर डाउनलोड कंफर्मेशन पेज का ऑप्शन मिलेगा, इसकी सहायता से आप कंफर्मेशन पेज को डाउनलोड करके भविष्य के लिए रख सकते हैं। पीडीएफ डाउनलोड होने के बाद कुछ इस तरीके से कंफर्मेशन आपके सामने आएगा, डाउनलोड डन सक्सेसफुली। आपको ओके बटन पर दोबारा से टैप करना होगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो का रिगार्डिंग कोई और जानकारी आपको चाहिए तो हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा टेलीग्राम और व्हाट्सएप का संपर्क मिल जाएगा, उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। बाय बाय, जय हिंद।